बिहार का एक मजदूर गलती से ट्रेन के जनरल बोगी में ना चढ़कर स्लीपर वाले बोगी में चढ़ जाता है और इसके बाद आगे जो हम बताएंगे शायद आपको उस पर विश्वास ना हो कि उसके साथ क्या हुआ। बताया जाता है कि जब वो स्लीपर बोगी में चढ़ा तब उसके बाद TTE उसके पास आया और उसने टिकट पूछा और इस पर मजदूर ने कहा कि हम जब अगला स्टेशन आएगा तो उतरकर जनरल बोगी में चले जाएंगे, हम गलती से इसमें चढ़ गए हैं, हमको कोलकाता जाना है। लेकिन TTE ने उसकी बात नहीं सुनी और उसको ट्रेन से धक्का दे दिया। आपको इस बात पर शायद विश्वास ना हो कि चलती ट्रेन से उसने मजदूर को धक्का दे दिया और वह चलती ट्रेन से गिर गया और वह मजदूर बिहार के पूर्वी चंपारण का रहने वाला है, जो मजदूरी करने के लिए उस ट्रेन में चढ़कर कहीं जा रहा था। आगे आपको पूरी कहानी बताएंगे। आगे बातचीत करने से पहले हमारा परिचय है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। जो मजदूर रेलवे स्टेशन पर आकर ट्रेन में चढ़ता है उस मजदूर का नाम क्या है? तो उस मजदूर का नाम है नवल प्रसाद। नवल प्रसाद पूर्वी चंपारण में एक थाना पड़ता है, सुगौली थाना। उसी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक गांव से ताल्लुक रखते हैं। अब नवल प्रसाद किस ट्रेन में चढ़ते हैं? तो ट्रेन का नाम मिथिला एक्सप्रेस, जो रक्सौल से हावड़ा तक जाती है और उनको कोलकाता जाना था। अब कोलकाता जाने के लिए जब वो ट्रेन में चढ़ते हैं तब उनको पता नहीं चला, वो हड़बड़ी में जो कहा जा रहा है कि स्लीपर बोगी में चढ़ गए और आमतौर पर मजदूरों के पास स्लीपर वगैरह का टिकट नहीं होता है। हम सब जानते हैं कि वो जनरल टिकट लेकर जनरल बोगी में एक के ऊपर एक चढ़कर जाते हैं। अब कुछ देर में वहां पर टिकट पूछने के लिए साहब आ गए, उन्होंने उससे टिकट मांगा। मजदूर ने कहा कि हमारे पास टिकट तो नहीं है स्लीपर का, हम अगला स्टेशन जब आएगा तो उतर कर जनरल बोगी में चले जाएंगे, क्योंकि हम गलती से इसमें आकर चढ़ गए हैं। अब जो साहब होते हैं उनको यह बात इतना नागवार गुजरा कि साहब चलती ट्रेन से उस मजदूर को धक्का मारकर बाहर फेंक देते हैं और इसके बाद वहां पर आरपीएफ के जवान जाकर उसको बचाते हैं, उसको अस्पताल पहुंचाते हैं। बाद में उसको वहां से रेफर किया जाता है, तब उसको समस्तीपुर के सदर अस्पताल में ले जाया जाता है। और पूरा का पूरा मामला जो है वो समस्तीपुर का ही है, जहां पर समस्तीपुर में उस मजदूर को ट्रेन से बाहर साहब ने उठाकर फेंक दिया, क्योंकि वो मजदूर गलती से स्लीपर क्लास वाले बोगियों में चढ़ गया था।
फिलहाल आगे अब रेलवे के अधिकारी कह रहे हैं कि सीसीटीवी फुटेज को हम खंगाल रहे हैं, सीसीटीवी फुटेज खंगाल कर सब कुछ हम साक्ष्य जुटाएंगे, प्रमाण जुटाएंगे, सब कुछ जुटाने के बाद कार्रवाई होगी। और हमने आपको वो कहानी बताई कि जो आरोप लग रहा है TTE के ऊपर कि उसने टिकट मांगा, उसके पास स्लीपर का टिकट नहीं था और उसने कहा कि हम उतर जाएंगे अगले स्टेशन पर, लेकिन साहब ने उसको धक्का मारकर ट्रेन से बाहर फेंक दिया। अब ट्रेन से बाहर कोई आदमी गिरेगा तो उसकी क्या हालत होगी चलती ट्रेन से, आप इसका अंदाजा लगाइए। बाकी बिहार के एक मजदूर की यह कहानी है, हमने कहानी आप तक पहुंचा दी। आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी आएगा सब कुछ आप तक हम पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।